नमस्कार, Manvi and Aayu creation channel पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ कजरी तीज की व्रत कथा प्रस्तुत करने जा रही हूँ। भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की तृतीया को यह तीज का त्योहार मनाया जाता है। कजरी तीज को कजली तीज, सातुड़ी तीज और बड़ी तीज भी कहा जाता है। कंवारी और शादीशुदा दोनों ही महिलाएं इस व्रत को करती है और महिलाएं इस दिन झूला भी ज़रूर झूलती है। तो शुरू करते हैं तीज की पहली व्रत कथा। एक ब्राह्मण था, उसके सात लड़के थे। भादवा का महीना आया, बड़ी तीज का दिन आया। सभी देवरानी जेठानी आपस में कहने लगी, मेरे तो इस बार धान के सत्तू की बारी है। कोई बोली मेरे चावल के सत्तू की बारी है। ऐसे छह ने तो अपने पियर में खबर भेज दी। सातवीं का पियर बहुत ही गरीब था। वो अपने आदमी से बोली, मेरे चने के सातू की बारी है, अब चाहे तुम चोरी करो पर मेरे लिए चने का सातू ले आओ। पति मन में विचार करने लगा, अब मुझे क्या करना चाहिए, पास में पैसा भी नहीं है और सत्तू लाना भी ज़रूरी है। वो साहूकार के यहाँ पर चोरी करने गया। सेठानी जो थोड़ी देर पहले ही सत्तू बनाकर सोई थी, तो सत्तू बनाने का सामान जहाँ का तहाँ पड़ा हुआ था। अब उस ब्राह्मण के लड़के ने वहीं पर बैठकर पिंडा बनाना शुरू कर दिया। थप थप की आवाज़ सुनकर सेठ और सेठानी दोनों उठकर आए और उससे बोले, तू कौन है? चोर है, भूत है, प्रेत है, कौन है, मेरे को बता। तब ब्राह्मण का लड़का बोला, मेरी छह भाभी ने तो अपने पियर में खबर भेजकर सत्तू मंगवा लिया, लेकिन मेरा ससुराल तो बहुत गरीब है और मेरी औरत ने आज व्रत भी रखा है और सत्तू पासना भी ज़रूरी है। इसी कारण से मैं आपके घर आया हूँ और एक सातू का पिंडा और सीख बनाकर मेरी औरत को मुझे देना है। ऐसा सुनकर उस सेठानी ने उसके साथ बहुत सा पिंडा और सातू शक्कर पारे बनाकर उस पर साड़ी, ब्लाउज, रुपया और बच्चे के कपड़ा लेकर अपने लड़के के साथ भेजा। सेठानी ने अपने लड़के को उसका धर्म का भाई बनाया। तीज माता उसको जैसे धर्म का भाई हुआ है ऐसा सबका हो। जय तीज माता। तीज की दूसरी व्रत कथा। एक साहूकार था, उसके सात लड़के थे। भादवा का महीना आया, अधियारा पखवाड़ा आया और सातुड़ी तीज का दिन आया। उस दिन बहू ने खड़े नीम की पूजा करी तो उसका आदमी मर गया। दूसरे बेटे की शादी हुई और उस बहू ने भी खड़े नीम की पूजा की तो उसका भी आदमी मर गया। इस प्रकार छह बेटे तो मर गए। सासू माँ बोली, अब तो मैं बेटे का ब्याह नहीं करूँगी, मेरे तो सभी बेटे मर गए हैं, अब एक को तो रहने दीजिए। साहूकार बोला, अब तो अच्छी पढ़ी लिखी बहू लाएंगे। उसकी भी शादी करी। तीज का दिन आया। सास बोली, हम तो सब खड़ा नीम की पूजा करते हैं।
तो बहू बोली, मैं तो कोई खड़ा नीम नहीं पूजूं, मेरे पियर में तो भीत पर नीम की डाल घाट देवे और उसकी पूजा करे। बहू ने दीवार पर नीम मांडकर पूजा करी तो उसके छह जेठ जिंदा हो गए। उसी दिन वो सभी जिठानियों को बुलाकर लाई और बोली कि चलो पिंडा पासो। तो सभी जिठानियां बोली, किसके लिए पिंडा पासे, पासने वाले तो मर गए। तो सातवीं बहू बोली, अब सभी जिंदा हो गए हैं। सभी आई और सब ने पूजा करी, पिंडा पासिया और अर्घ दिया और गांव में ढिंडोरा पिटवा दिया कि अब सभी दीवार पर नीम की डाली गाड़ कर ही पूजा करेंगे। जैसे मरे हुए सारे जेठ तीज माता की पूजा से जिंदा हो गए, इसी तरह तीज माता की कृपा सब पर बनी रहे। जय तीज माता। तीज की तीसरी व्रत कथा।
एक साहूकार था, उसके सात लड़के थे। छह तो बहुत पैसे वाले और एक बहुत गरीब था। जो गरीब लड़का था वो दिन भर वेश्या के यहाँ पड़ा रहता था और उसकी औरत दिन भर देरानियों जेठानियों का काम करती थी और अपना पेट भरती थी। अब बड़ी तीज आई, सब देरानी जेठानी के दाल शक्कर पीसा और गट्टी झाड़कर बचे हुए आटे शक्कर को मिलाकर उसने अपना पिंडा बनाया। नीमड़ी माता की पूजा की, अर्घ दिया और पिंडा पासने के लिए बैठी।
इतने में उसका आदमी आया, बोला किवाड़ खोल। तो वो बोली, आज तो मेरा भाग्य खुल गया है, पिंडा पासने मेरे भंवर जी आए हैं। उसने दरवाज़ा खोला तो घर में आते ही वो बोला, चल मुझे वेश्या के यहाँ छोड़कर आ। जब वो वेश्या के घर छोड़ने गई और आकर पिंडा पासने बैठी तो वो फिर आया और बोला, बार बार किवाड़ खोल। इस प्रकार को पांच बार आकर वो चला गया। छठी बार वो आने लगा, आड़ी नदी दूध दही की मिली तो उसमें से आवाज़ आई, आवतड़ा कोई जावतड़ा, दोनों खोल पीवनड़ा। इस तरह उस नदी में से दूध का दोना आया। उसके पीने से भंवर घर आया तो उसके आदमी को दया आई और वो वेश्या के यहाँ गया और अपनी औरत के कपड़े और गहने लाया और बोला, बार बार खोल किवाड़ खोल। और उसने किवाड़ खोला तो देखा कि उसका पति आया है। देखकर उसका स्वागत किया और दोनों खुशी खुशी रहने लगे। ए नीमड़ी माता, उसकी बुद्धि ठीक करी, वैसी सभी की बुद्धि ठीक करे। जय तीज माता।